वावे ने एक बार फिर स्मार्टफोन इनोवेशन की सीमाओं को तोड़ते हुए वावे मेट XT पेश किया है। यहाँ नया डिवाइस, जिसे 10 सितंबर को लॉंच किया गया, दुनिया का पहला ट्रिपल फोल्डेबल फोन है। लेकिन उत्सा यहीं खत्म नहीं होता। और क्या यहाँ डिवाइस अंतराश्ट्रिय बाजार में भी दस्तक देगा। वावे मेट XT बाकी सभी स्मार्टफोन से बिलकुल अलग है। इसका ट्राइफोल्ड डिजाइन न केवल वावे के लिए बलकी पूरे स्मार्टफोन उद्योग के लिए पहला है। वावे के ग्लोबल चैनल पर हाल ही में अप्लोड की गई एक प्रमोशनल वीडियो में मेट XT के स्लीक और फ्यूचरिस्टिक डिजाइन की ज़लक दिखाई गई है। एक मिनिट की इस छोटी सी क्लिप में फोन को दो बार फोल्ड होते हुए दिखाया गया। जिससे यह फोन पूरी तरह खुलने पर यूजर्स को 10 इंच की बड़ी स्क्रीन देता है। इस तक्नीक के पीछे का विज्ञान काफी प्रभावशाली है और वावे स्पष्ट रूप से अपने इस कारणामे पर गर्व कर रहा है। वावे के कंज्यूमर बिजनेस चेर्मेन वायू चेंगडॉंग ने भी कहा कि कंपनी ने कुछ ऐसा बना दिया है जिसके बारे में औरों ने केवल सपना देखा था। लेकिन वे इसे हकीकत में नहीं बदल पाए। इससे यह साफ हो जाता है कि वावे को मेट एकस्टी की क्षमताओं पर पूरा भरोसा है और यह डिवाइस फोल्डेबल फोन मार्केट को फिर से परिभाशित करने वाला है। हाला कि मेट एकस्टी को चीन में लॉंच कर दिया गया है। इसका ग्लोबल डेब्यू अब तक अनश्चित है। न तो प्रमोशनल इमेजेज और नहीं वीडियो में किसी वैश्विक लॉंच की तारीख की पुष्टी की गई है। लेकिन वावे ने इसे अपने ग्लोबल सोशल मीडिया पेजों पर शेर किया है। जिससे फैंस कयास लगा रहे हैं कि कमपनी शायद इसे अंतरराश्च्रिय मार्केट में भी उतारने की तयारी कर रही है। हाला कि वावे ने अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टी नहीं की है, लेकिन उमीद है कि 19 सितंबर को होने वाले उनके अगले इवेंट में इसके बारे में और जानकारी मिल सकती है। revolutionary design से आगे बढ़ते हुए, में टेक्स्टी में कुछ प्रभावशाली features भी दिये गए हैं। वावे ने इस device को top-fit-line specifications के साथ less किया है, जिसमें high-end AI tools शामिल हैं, जो खास तोर पर content creation और photo editing के लिए design किये गए हैं। ये features उन uses के लिए perfect हैं, जो multimedia projects के लिए powerful software की जरूरत रखते हैं, या फिर अपने photography skills को एक नए level पर ले जाना चाहते हैं। इस phone का market में बड़ा potential है। Huawei ने बताया है कि चीन में Mate XT के लिए अब तक 40 लाख से ज्यादा reservation हो चुके हैं। यह एक बड़ी संख्या है और यह दर्शाता है कि इस नए device में ग्रहकों की बहुत दिल्चस्पी है। कई लोगों का मानना है कि Mate XT अपने प्रमुक प्रतिद्वन्द्वियों जैसे iPhone 16 सीरीज को भी पीछे छोड़ सकता है। झाल